हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आलू मटर कचालू बनाएँगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में भी आसान है। आप इसको किसी भी समय बना सकते हैं, इसको रोटी पराठा के साथ भी खा सकते हैं। चलिए बनाते हैं। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपको मेरे वीडियोज़ हेल्पफुल लग रहा है और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमने 250 ग्राम मटर ले लिया है। इनको हमने भिगो दिया था तीन चार घंटे पहले, अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम तीन आलू ले लिए हैं। ये आलू कच्चे हैं, अच्छे से छील लिया है और अच्छे से धो लिया है, सारा स्टार्च निकाल दिया है। अब हम एक बार और अच्छे से धो लेते हैं। अब हम इनको बॉयल कर लेते हैं। उसके लिए कुकर ले लिया है। अब हम आलू मटर को कुकर में डाल देते हैं। अब हम दो कप पानी ले लेते हैं। अब हम थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं। दो चुटकी हींग ले लेते हैं। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और इंडक्शन पर रख देते हैं। छः सात सीटी आने तक अच्छे से बॉयल कर लेते हैं। अब हम चटनी बना लेते हैं। उसके लिए हमने आम की कलियाँ ले ली हैं। देखिए, ऐसे कलियाँ ले लेना है। अगर आपके पास सादी कलियाँ हो तो सादी भी ले सकते हैं। हमने मसाले वाली ली है या फिर इमली का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करके फूलने के लिए रख देते हैं। देखिए 20 मिनट में ही अच्छे से फूल चुकी है। अगर आपको और जल्दी फुलाना है तो आप गर्म पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। आप ऐसे भी मैश कर सकते हैं या फिर मिक्सर जार में ग्राइंड कर सकते हैं। अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं, जिससे अच्छी चटनी एकदम बाज़ार जैसी बने। अब हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए, हमने ग्राइंड कर लिया है। देखिए कितनी अच्छे से पीस चुकी है। अब हम फिर उसी भगोने में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और मिक्सर जार में लगी चटनी को पानी डाल के उसी भगोने में डाल देते हैं। अब हम मीठेपन के लिए थोड़ा सा गुड़ ले लेते हैं और थोड़ी सी चीनी ले लेते हैं। अगर आपको दोनों नहीं पसंद है तो कोई एक चीज़ यूज़ कर सकते हैं। अब हम गैस पे चढ़ा देते हैं और चलाते हुए पका लेते हैं। अभी हमारी चटनी थोड़ी सी खट्टी थी, इसलिए थोड़ा सा गुड़ और ऐड कर लेते हैं। आपको जितनी चटनी मीठी पसंद हो उतना गुड़ ऐड कर सकते हैं या फिर चीनी ऐड कर सकते हैं। अब हम एकदम बाज़ार जैसी चटनी बनाने के लिए थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल देते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और हमारी चटनी भी तैयार हो चुकी है। अब हम चटनी को उठा के एक साइड में रख देते हैं।
अब हम मटर चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा मटर भी तैयार हो चुका है। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और कितना अच्छा पक चुका है। बहुत ज़्यादा नहीं मैश हुआ है, बस इतना ही रखना है मटर को। देखिए मटर के दाने भी दिख रहे हैं। अब हम अच्छे से आलू मैश कर लेते हैं मटर के साथ में। ऐसे ही कलछी से मैश कर लेना है। देखिए हमने मैश कर लिया, बस इतना ही रखना है। अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं और दो चम्मच तेल ले लेते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम एक छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं और तड़कने देते हैं और हरी मिर्च डाल देते हैं एक कटी हुई। आप मिर्ची अपने टेस्ट के अनुसार लीजिएगा। अब हम दोनों चीज़ें अच्छे से पका लिए हैं। अब हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और प्याज को भी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेते हैं। देखिए प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं और टमाटर को भी अच्छे से पका लेते हैं। गलने तक टमाटर को पका लेना है। टमाटर को गलाने के लिए थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं। नमक डालने से बहुत जल्दी टमाटर गल जाता है। देखिए थोड़ी देर में गल जाएगा। देखिए हमारे टमाटर भी मैश होने लगे हैं। अब हम जो मटर आलू मैश करके कुकर में रखे थे उसको कढ़ाई में डाल देते हैं और प्याज टमाटर के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ऐसे ही चलाते हुए मिक्स कर लेना एक मिनट। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं। उसके लिए थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। मिर्च अपने टेस्ट अकॉर्डिंग लीजिएगा। अब हम एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर ले लेते हैं। थोड़ा सा नमक ले लेते हैं। नमक कम ही लीजिएगा क्योंकि दो बार पहले ही नमक डाल चुके हैं। अब हम थोड़ा सा काला नमक ऐड कर लेते हैं। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ऐसे ही चलाते हुए मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम लो कर देना है। देखिए हमने मिक्स कर लिया है। अब हम आधी छोटी चम्मच चाट मसाला ले लेते हैं। अगर आपके पास हो तभी लीजिएगा या फिर स्किप भी कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर लेते हैं और फिर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देते हैं और फिर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमने मिक्स कर लिया है। अब हम और चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा नींबू का रस ले लेते हैं। नींबू का रस अपने टेस्ट अकॉर्डिंग लीजिएगा। अब हम फिर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम जो चटनी बना के तैयार की थी उसको डाल देते हैं। हमने तीन चम्मच चटनी डाल दी है, बड़ा वाला चम्मच है ये। अब हम फिर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से आप भी कचालू बनाएंगे तो हमेशा ही बना के खाएंगे। मेरे कहने से एक बार ज़रूर बनाइएगा। अभी चटनी कम लग रही, थोड़ी सी चटनी और ऐड कर लेते हैं। चटनी भी अपने टेस्ट अकॉर्डिंग लीजिएगा। अब हम थोड़ी देर और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारी कचालू तैयार हो चुकी है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं।
उसके लिए बाज़ार जैसे दोने ले लेते हैं। अगर आपके पास दोने ना हो तो आप प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब हम थोड़ी सी चटनी ऊपर से और डाल देते हैं। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देते हैं। अगर आपको खट्टा नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं। अगर आपके पास सेव हो तो सेव भी डाल सकते हैं। अब हम चम्मच लगा देते हैं। देखिए एकदम बाज़ार जैसी दिख रही है। मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप एक बार बना लेंगे तो हमेशा ही मन करेगा। आप इसको रोटी पराठा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। रोटी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है कचालू। मेरे कहने से ज़रूर बनाइएगा। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए।